अब हम देखने वाले हैं 2013 का जीएस पेपर टू पॉलिटी का क्वेश्चन। बहुत सिंपल क्वेश्चन है और आप अगर पॉलिटी सिंपल पढ़ भी रहे हो ना तो ये टॉपिक आएगा ही आएगा और इसके ऊपर कई बार रिपीटेड हो चुकी है क्वेश्चन, बार बार आती है और सबसे one of the important question है ये, मतलब जो ये इसका टॉपिक है ना, one of the important topic है। एक बार क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन है हमारा, the Supreme Court of India keeps a check on arbitrary power of the parliament in amendment, amending the constitution. Discuss critically. क्या बोला इसने कि जो अपना सुप्रीम कोर्ट है ना वो कंट्रोल रखता है या ध्यान रखता है कि भैया पार्लियामेंट कॉन्स्टिट्यूशन को कैसे क्या अमाइंड कर रहा है। ऐसा तो नहीं है कि जो भी अपना मन किया वही अपने कर दिया, अमाइंड करके साइड में बैठा, नहीं मतलब ऐसा कुछ। तो मेन चीज क्या है कि अपने जो कॉन्स्टिट्यूशन में है ना उसमें बोल रखा है कि हमारा सुप्रीम कोर्ट है वो final protector of the constitution रहने वाला और फाइनल आर्बिट्रेटर ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन रहने वाला। मतलब कुछ भी कॉन्स्टिट्यूशन में लिख रखा है उसकी फाइनल अगर कहीं पे किसी को कोई डाउट है तो सुप्रीम कोर्ट बता देगा और कुछ गलत भी नहीं होने देगा क्योंकि प्रोटेक्टर भी है। ये चीज अपना संविधान में बोल रखी है। तो अभी होता क्या है कि पावर है ना एक ऐसा नशा है जो सारा खेल बिगाड़ देता है। पावर, लेजिस्लेचर को अपना पावर चाहिए, एग्जीक्यूटिव को अपना पावर चाहिए, जुडिशरी को अपनी पावर चाहिए। स्टार्टिंग में ऐसे ही खेल आया, जो इसका पूरा पंगा स्टार्ट हुआ ना, तो राइट टू प्रॉपर्टी जो हमारा एक फंडामेंटल राइट था, 1951 से ही स्टार्ट हो गई थी चीजें बिगड़नी कि प्रॉपर्टी अपना फंडामेंटल राइट होना चाहिए नहीं होना चाहिए। और जो हमारा लैंड रिफॉर्म्स थे ना, लैंड रिफॉर्म्स, उसको लेके बात बन रही थी कि उसको कैसे इंप्लीमेंट किया जाए। अगर उसको फंडामेंटल राइट रख दिया तो आप किसी से अपनी जमीन का हक नहीं ले सकते, तो उसको लैंड रिफॉर्म कैसे होंगे। तो इस टाइप की कुछ चीजें आ रखी थी, जो पंगा हो रहा था उसको लेके अपने कॉन्स्टिट्यूशन अपना लेके आया, अमेंडमेंट वगैरह लेके आया और लैंड रिफॉर्म के वो लॉ लेके आया। बट उसके बीच में दिक्कत आई कि अपना कि जो फंडामेंटल राइट्स है वो उनको अमाइंड कर सकते हैं नहीं कर सकते। सुप्रीम कोर्ट बोला कर सकते हैं, कभी बोला नहीं कर सकते। तो यही पंगा चला था पूरा। उसमें एक आपने केस सुन भी रखा होगा, केशवानंदा भारती केस। केशवानंदा भारती केस अपना नानी पालकी वाले एक वकील थे, बहुत फेमस वकील है, मतलब ये मान लो वर्ल्ड के टॉप वकील्स में से एक है। उनकी दलील सुनने के लिए लाइन लगती थी। तो उन्होंने लड़ा, केशवानंदा भारती केरला से मठ के मठाधीश थे, फिर वहां पे पूरे पंगे हुए। तो लास्ट में जाके ये हुआ कि भैया आप अपना अमाइंड तो कर सकते हो कॉन्स्टिट्यूशन को, फंडामेंटल राइट्स को भी अमाइंड कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, बस जो बेसिक स्ट्रक्चर है ना, बेसिक स्ट्रक्चर उसकी पे आप कुछ नहीं कर सकते। मतलब जो हमारा बेसिक स्ट्रक्चर रहने वाला है उस चीज को आप नहीं छेड़ सकते। तो हुआ क्या, बेसिक स्ट्रक्चर को हमें छेड़ना नहीं है। अभी ये बेसिक स्ट्रक्चर क्या है, पहले जैसे फोर्स है हमारा डेमोक्रेसी है तो डेमोक्रेसी ही रहेगा, फेडरल स्ट्रक्चर है तो फेडरल स्ट्रक्चर ही रहेगा। जो बेसिक है ना, कई सारे लिख रखे हैं, उसमें बता दिया था कि आप अपना इन इन चीज़ों पे फिर बाई टाइम और भी ऐड होते चले गए। तो कहने की चीज़ ये थी कि कोर्ट ने ये बता दिया कि भैया तुम अमाइंड तो कर सकते हो बट पूरे कॉन्स्टिट्यूशन को नहीं कर सकते, जो उसकी बेसिक स्पिरिट है ना, बेसिक जो आत्मा है उसको आप चेंज नहीं कर सकते। इसको ही बोलते हैं डॉक्ट्राइन ऑफ बेसिक स्ट्रक्चर। ये आया, ये तो आ गया इसका एक टाइप से बैकग्राउंड वगैरह सब कुछ। क्वेश्चन क्या पूछा गया, क्वेश्चन ये पूछा गया हमसे कि जो पार्लियामेंट कुछ भी अमेंडमेंट लेके आ रहा है कॉन्स्टिट्यूशन में, उसको सुप्रीम कोर्ट है वो उसके ऊपर चेक रखती है, चेक रखती है कि भैया कंट्रोल, तुम कुछ गलत काम तो नहीं कर रहा पार्लियामेंट, ऐसा तो नहीं है कि कुछ अमेंडमेंट ही गलत कर दी जो नहीं होनी चाहिए थी। बेसिक मतलब जो एक बेसिक प्रिंसिपल है जिसके ऊपर इंडिया खड़ा है उसकी ऐसे तो नहीं है कि दिक्कत कर दी वहां पे। तो उस चीज का ये ध्यान रखती है, और ध्यान कैसे रखती है उस चीज पे आप अपना बोल भी सकते हो। फोर से जुडिशरी एक्टिविज्म है, जुडिशरी एक्टिविज्म है, फोर से पीआईएल है, पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन, ये है। इन चीजों के और भी है, मतलब आप देखो ये पूरा टॉपिक पढ़ना पड़ेगा, बड़ा टॉपिक है, इंटरेस्टिंग टॉपिक है, और अपना लक्ष्मीकांत वगैरह में बहुत अच्छा दे भी रखा है, तो वहां पे अपना देख लेना है, पढ़ लेना है। जब मैं टॉपिक करवाऊंगा, जब मैं इसमें ये पूरा करवाऊंगा, बट फॉर द मोमेंट आपको सोचना क्या था कि सुप्रीम कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट में नहीं, अगर बेसिक अगर मैं बात करूं सुप्रीम कोर्ट और इन चीजों को छोड़ के हमारे तीन मेन वो है, एक है अपना जुडिशरी, दूसरा अपना लेजिस्लेटिव लेजिस्लेचर मान लो भैया, और एक अपना एग्जीक्यूटिव। ये, ये क्या है, अपने एमपी एमएलए जो आ गए, जो नियम बनाते, ये एग्जीक्यूटिव वाले आ गए, अपने मंत्री वगैरह आ गए और पूरा वो आ गया। और ये जुडिशरी जो अपना जज वाला सिस्टम है, अपनी सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट, ये हो गया। तो क्या होता क्या है कि ये ना सारे एक दूसरे के ऊपर चेक रखते हैं। सेपरेशन ऑफ पावर प्रिंसिपल है, सेपरेशन ऑफ पावर उस चीज के ऊपर, और यही हमसे पूछ रखा है सेपरेशन ऑफ पावर वगैरह का, भाई क्या लफड़ा है, ये जो पूरा डॉक्ट्रिन है ये ज़्यादा पावरफुल है या ये ज़्यादा पावरफुल है या ये ज़्यादा पावरफुल है, ये वाला क्वेश्चन पूछ रखा है। मतलब कहने की बात है रिलेशनशिप बिटवीन जुडिशरी, लेजिस्लेचर एंड एग्जीक्यूटिव पूछ रखा है, और ये बार बार रिपीट हुआ क्वेश्चन, तो ये आपको पता होना चाहिए, इसके बारे डिटेल में पढ़ लेना है। एक जतिन गुप्ता करके सर है, इवन उन्होंने अपना फेडरलिज्म करके वीडियो बना रखी है ना अकेडमी के ऊपर, वहां पे भी काफी अच्छा उन्होंने बता रखा है यही टॉपिक। तो आपका मेंस के अंदर हर साल एक ना एक क्वेश्चन आ जाता है जो इसी टॉपिक के ऊपर बेस्ड है। तो उनकी सात आठ जो जतिन सर है उनकी सात आठ लेक्चर्स की सीरीज है, आप वो देख सकते हो। उसमें थोड़े बहुत गवर्नेंस के भी टॉपिक है, सेल्फ हेल्प ग्रुप टाइप के, एनजीओ वगैरह के भी, अदरवाइज ये तो है ही है। तो आपको ये देख लेना है, और जब मैं करवाऊंगा तब तो मैं इसको डिटेल में करवाने ही वाला हूँ। तो वैसे टेलीग्राम पे आपको ये पीडीएफ मिली जाएगी, डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक है। और जो ये चीज़ होनी चाहिए ना, जो पूरी चीज़ जो अभी हल्का फुल्का आइडिया दिया है कि भैया अपना पावर को लेके तो इंडिपेंडेंस से ही पंगे थे, फिर क्या हुआ कि कोर्ट और सरकार आमने सामने भी हो गई, केशवानंदा भारती केस, गोलक गोलकनाथ केस और था, ये अपना गोलकनाथ केस था, उसमें भी हमारा यही आया था फैसला, मतलब ये सारे Minerva Mills case, Gorakhnath case, Kesavananda Bharati case, ये सारे उसी से मतलब पड़ाव है। तो ये आपको सारा पता होना चाहिए। मैं इसको कुछ दिनों में अच्छे से करवाने वाला हूँ, ठीक है। तो ये पूरा आंसर इस पे दे रखा है मैंने, और करना अपना ये बिल्कुल आराम से पढ़ लेना है। ना ही पढ़ो तो ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि ये आपको टॉपिक डेप्थ में बिल्कुल डिटेल में आना चाहिए। बिल्कुल डिटेल में जब ये टॉपिक आएगा ना, जब भी फायदा है, अदरवाइज ये खाना पूर्ति करने की जरूरत नहीं है। वैसे इसकी डिस-, डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक है, वहाँ पे ये मिल ही जाएगी आपको पीडीएफ, पढ़ लेना, आपकी मर्जी है। तो मेरा तो अभी भी यही ओपिनियन है कि आप इस टॉपिक को अच्छे से तैयार करो, कहीं से भी तैयार कर लो, बहुत इंपॉर्टेंट है प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से भी, मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से भी और इंटरव्यू पॉइंट ऑफ व्यू से भी। तो thank you from team Vitto, enjoy the joy of life.